आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स के बारे में बात करने वाले हैं फ्रेंड्स। जैसे ही आपका ट्वेल्थ पास हो जाता है तो उसके बाद में बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। सो हमें समझ नहीं आता कि हमें कौन सा ऑप्शन चूज़ करना चाहिए। उसी में आज हम बीएससी के कोर्स के बारे में बात करेंगे, क्योंकि बीएससी में भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल होते हैं, बहुत सारे स्पेशलाइजेशंस होते हैं, तो हमें कन्फ्यूजन रहता है कि कौन सा सब्जेक्ट हमें चूज़ करना चाहिए, किसमें हमारा करियर ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो इस वीडियो में मैंने बीएससी के सब्जेक्ट से रिलेटेड बताया हुआ है कि इसमें कौन कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं और उसका थोड़ा सा इंट्रो दिया है, उसका जॉब प्रोफाइल, सैलरी क्या ऑफर होती है, वो सारी चीज़ें इसमें कवर की गई है। तो अगर आपको बीएससी करना है लेकिन आप कंफ्यूज हो कि कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना चाहिए, तो आप ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए, क्योंकि इसमें आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। एंड वन मोर थिंग, अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ करियर से रिलेटेड, एजुकेशन से रिलेटेड, तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे ही कोई स्टूडेंट ट्वेल्थ साइंस से पास आउट होता है तो उसके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं, बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल होते हैं, लेकिन वो कंफ्यूज हो जाता है ये सारे कोर्सेज में से उसके लिए कौन सा बेस्ट रहेगा वो चूज़ करने के लिए। उसके लिए आपको हर एक कोर्स के बारे में नॉलेज होना चाहिए, आपको आपके इंटरेस्ट के बारे में पता होना चाहिए कि आपका इंटरेस्ट किस में है, उसके हिसाब से आप चूज़ कर सकते हो। देखिए, जैसे ही आप ट्वेल्थ साइंस पास आउट करते हो तो उसके बाद आप इंजीनियरिंग फील्ड में जा सकते हो, या फिर मेडिकल फील्ड में जा सकते हो, या फिर नेवी फील्ड में, या फिर जो नॉन साइंस फील्ड होते हैं उसमें भी जा सकते हो। ये एक एडवांटेज होता है ट्वेल्थ साइंस कैंडिडेट के बाद में, क्योंकि वो साइंस फील्ड तो चूज़ कर ही सकता है, साथ ही साथ वो नॉन साइंस फील्ड में भी जा सकता है, ये उसके पास अथॉरिटी होती है। तो आज हम उसमें से एक ही ब्रांच के बारे में बात करेंगे, बीएससी के बारे में, बैचलर ऑफ साइंस, क्योंकि उसमें वो भी बहुत ब्रॉड है फ्रेंड्स, बीएससी भी काफ़ी ब्रॉड है, उसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल होते हैं जिसमें आप अपना करियर ग्रोथ कर सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपका इंटरेस्ट क्या है, आप किस में इंटरेस्टेड हो, आपको अपना करियर किस में बनाना है, किस में करियर ज़्यादा अच्छा है, मार्केट वैल्यू किसकी कितनी है, वो सब कुछ पता होने के बाद में आप अपना एक करियर चूज़ कर सकते हो अपने इंटरेस्ट के हिसाब से। तो इस वीडियो में हम बीएससी से रिलेटेड ही बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से कोर्सेज अवेलेबल होते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे एडवांटेज क्या होता है, क्योंकि कोई भी कोर्स करना है तो उसका एडवांटेज हमें पता होना चाहिए क्या क्या बेनिफिट्स हैं। देखिए, अगर आपको साइंटिस्ट या scientific assistant, research analyst, teacher, technical writer, editor, lecturer, chemist, enumerator, researcher, clinical research manager, consultant, ये सारी फील्ड में अगर आपको जाना है, अपना करियर इसमें ग्रो करना है, तो आप बीएससी कर सकते हो, क्योंकि ये सारी अपॉर्चुनिटीज़ इसमें अवेलेबल होती हैं। जो बीएससी ग्रेजुएट्स करते हैं उनके पास बहुत सारी फील्ड्स अवेलेबल होती है, जैसे मैंने आपको बताया, वो मैनेजमेंट में भी जा सकते हैं, डिज़ाइन में, इंजीनियरिंग और भी बहुत सारी फील्ड्स अवेलेबल होती हैं।
तो ये एक एडवांटेज होता है एक बीएससी करने का। इसकी एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने ट्वेल्थ पास आउट किया है साइंस स्ट्रीम से, कोई भी सब्जेक्ट हो, पीसीएम हो, पीसीबी हो, पीसीएमबी हो, तो आप बीएससी कर सकते हो। इसका ड्यूरेशन आपको पता होगा, ये तीन साल का होता है कोर्स, लेकिन कुछ कॉलेजेस में तीन से चार साल भी होता है। वो डिपेंड करता है कॉलेजेस के ऊपर भी, और प्लस आप कौन सा कोर्स चूज़ कर रहे हो, कौन सा प्रोफेशनल कोर्स चूज़ कर रहे हो, उस पर भी डिपेंड करता है। बट मोस्टली तीन साल का ही ये ड्यूरेशन इसका होता है। इसका जो एडमिशन होता है फ्रेंड्स, आपके ट्वेल्थ के मार्कशीट पे होता है, मेरिट लिस्ट जो निकलती है उसके बेसिस पे आपका एडमिशन हो जाता है। इसमें कोई वैसे एंट्रेंस एग्जाम देना नहीं होता है आपको बीएससी के लिए। देखिए, बीएससी दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक ऑनर्स में, एक जनरल में। ऑनर्स में क्या होता है, इसमें आपको कोई भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट चूज़ करना होता है, लाइक फिजिक्स हो गया, chemistry, maths, botany, zoology, geology. आप कोई भी सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो जो जिसमें आपका इंटरेस्ट ज़्यादा हो, जिसमें आपका नॉलेज क्लियर हो और अपना करियर आपको उसमें ही बनाना है, तो आप वो सब्जेक्ट चूज़ कीजिए। इसमें क्या होता है ना फ्रेंड्स, ऑनर्स में आप एक ही सब्जेक्ट उठा उठाते हो और उसमें ही अपना पूरी पढ़ाई करते हो, मीन्स एक तरीके से आप स्पेशलाइजेशन करते हो वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट में। ओके, तो वो जो आप सब्जेक्ट चूज़ करोगे वो आप बहुत ही ध्यान से चूज़ कीजिए, क्योंकि आपका उसमें बेसिक नॉलेज क्लियर होना चाहिए और आप इंटरेस्टेड होना चाहिए, तो आपका करियर उतना अच्छा बनेगा। उसके बाद आप अपना हायर क्वालिफिकेशंस भी कर सकते हो। और जो जनरल होता है फ्रेंड्स, उसमें आ, सब कुछ आपको वो तीन साल में सब सब्जेक्ट कवर किए जाते हैं, उसमें ओवरऑल आपको सिखाया जाता है। अभी मैंने आगे इसमें एक एक सब्जेक्ट्स लिए हैं और उसके बारे में थोड़ा इंट्रो दिया हुआ है। आप उसका वो इंट्रो और उसकी जो भी जानकारी है उससे रिलेटेड आप चूज़ कर सकते हो, आपको कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना है। ओके, पहले मैंने यहाँ पे दिया है बीएससी एग्रीकल्चर। इसमें क्या होता है ना फ्रेंड्स, हम इसमें एग्रीकल्चर से रिलेटेड सब कुछ पढ़ते हैं, but scientific point of view से, ताकि हम कैसे उसका जो प्रोडक्टिविटी है वो और इम्प्रूव कर सकें, वो सब कुछ बताया जाता है। इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स अवेलेबल होते हैं, जैसे कि बीएससी इन एग्रीकल्चर कर सकते हो, बीएससी इन एग्रीकल्चर मेट्रोलॉजी कर सकते हो, agriculture biotechnology, agriculture statistic, BSc agronomy, या फिर आप BSc agriculture marketing and business management में भी कर सकते हो, और else biochemistry and agriculture chemistry, BSc in crop physiology और एल्स बीएससी इन एंटोमोलॉजी। ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं फ्रेंड्स, आप पर्टिकुलरली उसमें चूज़ कर सकते हो बीएससी। उसके बाद आप मास्टर करके आप अपना करियर और भी अच्छा बना सकते हो। देखिए यहाँ पे मैंने लिस्ट दिया हुआ है कि सपोज आप बीएससी एग्रीकल्चर करते हो तो उसके बाद कौन-कौन से जॉब के पोस्ट आपके पास अवेलेबल होते हैं और कौन क्या क्या सैलरी आपको ऑफर की जाती है। देखिए आप असिस्टेंट मैनेजर टी प्लांटेशन कर सकते हो, उसकी जो सैलरी होगी around twenty two to thirty eight thousand monthly होगी। Then assistant manager rubber plantation, then teak plantation manager, assistant manager coffee plantation, then indigo plantation, tobacco cultivation, then Cardamom plantation, pepper farm, jute plantation, social forestry officer, इसकी सैलरी भी अराउंड थर्टी फाइव थाउजेंड है। मैं सबकी सैलरी नहीं बता रही हूँ, यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हो, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। Soil quality officer, plant breeder, grafting expert, tissue culture expert, nursery manager, assistant manager, इन सबकी सैलरी आप देख सकते हो अराउंड thirty five to forty, forty six. काफ़ी अच्छी इसमें सैलरी है फ्रेंड्स। जैसे ही आपका इसमें लेकिन एक्सपीरियंस बढ़ेगा या फिर अगर आप मास्टर करते हो और हायर क्वालिफिकेशंस लेते हो, आपका जो क्वालिफिकेशन है उसको और इंक्रीज़ करते हो, तो आपकी सैलरी, आपका करियर काफ़ी अच्छा रहेगा। मैं नेक्स्ट वीडियो बीएससी एग्रीकल्चर पे ही बनाऊंगी क्योंकि ये एरिया काफ़ी अच्छा है। सो आपको इसके बारे में थोड़ा डिटेल में मैं नॉलेज देना चाहूँगी कि ओवरऑल इसमें कोर्स में क्या-क्या अपॉर्चुनिटीज़ होती है, क्या जॉब अवेलेबल होते हैं, करियर प्रोस्पेक्ट कैसा रहता है, ये ईच एंड एवरीथिंग मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। देन सेकेंड है BSc horticulture. Horticulture mostly deal करता है प्लांट कल्टीवेशन से और उससे रिलेटेड जो भी टॉपिक्स होता है उससे। इसमें भी हम साइंटिफिकली हम यूज़ करते हैं, जो भी प्रोसीजर होता है, मॉडर्न टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं ताकि जो भी इसका जो प्रोसेस होता है कल्टीवेशन का और उसमें हम और भी अच्छी तरह से इम्प्रूव कर सकें और प्रोडक्टिविटी और क्वालिटी उसकी अच्छी हो सके। ये आपको ये सारे इसमें सिखाया जाता है। देन थर्ड है बीएससी वेटरनरी साइंस। ये क्या होता है ना फ्रेंड्स, बेसिकली आप एनिमल्स के डॉक्टर्स बोल सकते हो, जानवरों के डॉक्टर्स जो होते हैं उसको वेटरनरी बोलते हैं। इसमें आपको ट्रेन किया जाता है कि आप कैसे डायग्नोज करोगे या फिर ट्रीट करोगे कोई भी अगर डिजीज़ होती है किसी भी एनिमल को। देन फोर्थ है बीएससी फॉरेस्ट्री। ये भी काफ़ी अच्छा कोर्स है लेकिन इतना अपकमिंग नहीं है और थोड़ा बहुत नेगलेक्ट किया जाता है, लेकिन इसमें करियर काफ़ी अच्छा है क्योंकि गवर्नमेंट सेक्टर्स में इसके लिए काफ़ी अच्छी अच्छी वैकेंसीज अवेलेबल होती है, करियर काफ़ी अच्छा रहता है, तो आप इसमें भी करियर बना सकते हो। फ्रेंड, जो भी मैं आपको सब्जेक्ट बता रही हूँ, अगर उससे रिलेटेड आपको और डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए कि मैं इस पर वीडियोस बनाऊँ, तो मैं डेफिनेटली ट्राई करूँगी इस पर वीडियोस बनाने के लिए। देन फिफ्थ वन है बीएससी बायोटेक्नोलॉजी। ये भी काफ़ी अपकमिंग और डिमांडिंग है और डाइवर्सिफाई भी है क्योंकि इसमें बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल्स होते हैं जिसमें अपना करियर ग्रो कर सकते हो। इसमें सबसे अच्छा रिसर्च एंड डेवलपमेंट में आप अपना करियर बना सकते हो। आ, वो आप एमएससी कीजिए, जैसे आपका बीएससी कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद में एमएससी कीजिए और फिर उसके बाद आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जा सकते हो। बहुत सारी एमएनसीज होती है जो जॉब ऑफर करती है बायोटेक्नोलॉजिस्ट को। देन सिक्स वन है बीएससी बायोकेमिस्ट्री। आप बायोकेमिस्ट्री में भी कर सकते हो। इसमें मोस्टली आपको केमिकल्स एंड प्रोसेस के बारे में सिखाया जाता है जो कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे यूज़ होते हैं और उसमें आपको रिसर्च कैसे करना है, क्या करना है, वो सब कुछ इसमें सिखाया जाता है। इसमें भी रिसर्च सेक्टर में जो करियर है वो काफ़ी अच्छा है उसके लिए, लेकिन आपको बीएससी करने के बाद डेफिनेटली एमएससी करना चाहिए ताकि आपका करियर काफ़ी अच्छा हो। देखिए यहाँ पे मैंने कुछ जॉब टाइटल दिया हुआ है। अगर आप बीएससी केमिस्ट्री करते हो, उसके बाद आप एज अ बायोकेमिस्ट या फिर health care scientist, clinical biochemistry, clinical research associate, forensic scientist, physician associate, research scientist, scientific laboratory technician, clinical scientist, pharmacologist, biomedical scientist कर सकते हो जॉब। इसकी जो सैलरी ऑफर की जाती है वो starting 2.55 to 5.70 lakh per annum होती है। सेवन वन है बीएससी माइक्रोबायोलॉजी। इसका फ्रेंड्स मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, इसमें डिटेल में मैंने बताया हुआ है कि माइक्रोबायोलॉजी क्या है, उसका जॉब प्रोस्पेक्ट कैसा है, करियर स्कोप कैसा है, सैलरी, ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ कवर किया है। सो वो डिटेल नॉलेज आपको वो वीडियो से मिल जाएगा, वो आपको आई बटन में मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक दे दूँगी। देन एट्थ वन है BSc food quality assurance. Friends food हमारा एक बेसिक नीड होता है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके हिसाब से उसकी डिमांड भी काफ़ी है। ये कोर्स में आपको food processing, storage and quality assessment के बारे में बताया जाता है। देखिए कोई भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है फूड की, तो उनको एक जो फूड क्वालिटी एश्योरेंस जो टेक्नीशियन होता है उसकी नीड होती है ताकि वो उसे प्रॉपर गाइड कर सके फूड प्रोसेसिंग के बारे में, स्टोरेज के बारे में और मेन जो उसकी क्वालिटी होती है उसके बारे में। तो एक टेक्नीशियन की एक फूड क्वालिटी एश्योरेंस की नीड होती है हर एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को। ओके, तो इसकी नीड भी कितनी है आप आ, समझ सकते हो और इसकी रिक्वायरमेंट कितनी रहेगी। जॉब अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी अच्छी है, प्राइवेट जो फूड मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है उसमें भी और जो गवर्नमेंट्स कंपनीज होती है उसमें भी उसकी नीड काफ़ी अच्छी होती है। देन नाइन्थ वन है आप बीएससी कर सकते हो फिशरी साइंस में। फिशरी साइंस भी एक काफ़ी अपकमिंग और राइजिंग करियर इसमें है। The consumption is increasing each year. The aim of this field is to use scientific method to improve the scenario and give fishery sectors a boost. Then tenth है बीएससी नर्सिंग। बीएससी नर्सिंग एक हेल्थ केयर सेक्टर है और काफ़ी ब्रॉड है, काफ़ी बड़ा है, डिमांडिंग है और इसमें रिक्वायरमेंट भी उतनी होती है एक क्वालिफाइड नर्स की। हर एक, चाहे वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल हो, चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल्स हो, चाहे वो क्लिनिक हो, चाहे एनजीओ हो, हर जगह पे एक क्वालिफाइड नर्स की नीड होती है और काफ़ी डिमांडिंग है। इसमें करियर काफ़ी अच्छा है, सैलरी भी काफ़ी अच्छी है फ्रेंड्स। ये तीन साल का कोर्स होता है। इसमें अगर आप एमएससी कर लो, डिग्री कर लो, तो आपका जो करियर है वो और भी ज़्यादा प्रॉमिसिंग और अच्छा रहता है। ऐसा नहीं है ये सिर्फ गर्ल्स ही कर सकती है, जो मेल कैंडिडेट होते हैं वो भी इसे परस्यू कर सकते हैं। देन इलेवेंथ है बीएससी नॉटिकल साइंस। ये भी बहुत ही अच्छा कोर्स है फ्रेंड्स। मैं ट्राई करूँगी कि मैं इस पर भी एक, एक सेपरेट वीडियो बना सकूँ। This one is a job oriented course. After completing the course graduate may land a job in a high paying merchant navy sector. Navy sector में आप जॉब कर सकते हो जैसे ही आपका इसमें ग्रेजुएशन हो जाएगा। लेकिन ये डिपेंड करता है कि आपने ग्रेजुएट कौन से इंस्टीट्यूट से किया है, वो सारी चीज़ें भी बहुत मायने रखती हैं, आपका स्किल कैसा है। देन ट्वेल्थ है बीएससी इन कार्डियक टेक्नोलॉजी। ये क्या होता है ना फ्रेंड्स, जो कार्डियोलॉजिस्ट होते हैं, जो फिजिशियन होते हैं, उसको असिस्ट करने का काम एक कार्डियक टेक्नीशियन करता है। तो उसका जो कोर्स होता है वो बीएससी इन कार्डियक टेक्नोलॉजी आप कर सकते हो और उसमें अपना करियर ग्रो कर सकते हो। या फिर बीएससी एनेस्थीसिया, ये भी काफ़ी अच्छा है फ्रेंड्स।
इसमें क्या होता है ना, जो भी डॉक्टर होते हैं या सर्जन होते हैं, जब वो सर्जरी करते हैं तो उस दौरान में उस हमें एनेस्थीसिया देना होता है जो पेशेंट होते हैं उनको अनकॉन्शियस करने के लिए। तो उसके लिए एक स्पेशलिस्ट होते हैं जो एनेस्थीसिया देते हैं, तो उसका कोर्स आप कर सकते हो। ये सिर्फ मैंने बेसिक इंट्रो दिया है, इसमें अलग अलग पार्ट के भी स्पेशलिस्ट किए जाते हैं, तो उसके लिए आप बीएससी करके उसमें मास्टर या पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन कर सकते हो। ये भी बहुत ही अच्छा करियर है फ्रेंड्स, इसमें अपना करियर इसमें ग्रो कर सकते हो। हेल्थ केयर प्रोफेशनल जॉब है ये। ये कुछ कोर्सेज है फ्रेंड जिसका मैंने जॉब टाइटल और सैलरी क्या उसकी ऑफर होती है वो यहाँ पे दी हुई है। देखिए अगर आप बीएससी बायो इन्फॉर्मेटिक्स करते हो तो आप as a biochemist, biophysicist, bio informatic scientist, actuary या फिर रिसर्च साइंटिस्ट जॉब कर सकते हो। इसकी salary three point six to ten point eighty lakh per annum होगी। ओके, अगर आप बीएससी कंप्यूटर साइंस करते हो तो as a software developer, computer system analyst, network administrator, computer programmer, hardware developer job कर सकते हो। इसकी सैलरी होगी around two point thirteen to twelve eighty four lakh per annum. अगर आप बीएससी डाइटिशियन का कोर्स करते हो तो आप as a dietitian, food scientist, food service manager कर सकते हो और इसकी जो सैलरी ऑफर होती है वो around two point five eight to four point seven six lakh per annum होती है। Friends BSc dietitian and nutritionist के ऊपर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो आपको आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वो अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है तो आप वो वीडियो ज़रूर देखिए, बिकॉज उसमें मैंने बहुत ही अच्छी तरह से सब कुछ एरिया कवर किया हुआ है, उसका पूरा कोर्स करियर सब कुछ बताया हुआ है। बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स अगर आप करते हो तो software testing, electronic design engineer, technical support associate, software developer as a post आप जॉब कर सकते हो। इसमें आपकी सैलरी होगी around three point ten to nineteen point eighty five lakh per annum. काफ़ी अच्छी सैलरी है इसमें फ्रेंड्स। तो आप अपने देखिए इंटरेस्ट के हिसाब से आपको इलेक्ट्रॉनिक में जाना है या फिर हेल्थ केयर डिपार्टमेंट में जाना है, या अगर आपको सपोज कंप्यूटर्स में इंटरेस्ट है तो आप कंप्यूटर साइंस ले सकते हो या बीसीए कर सकते हो। आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से अपना करियर चूज़ कीजिए, उसके हिसाब से आप अपना सब्जेक्ट चूज़ कीजिए ताकि आपको आगे ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो उसमें ग्रो करने के लिए। देखिए फ्रेंड्स बीएससी में बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, तो मैंने कुछ का आपको इंट्रो दिया है और कुछ मैंने यहाँ पे लिस्ट आउट किए हुए ताकि आप देख लें कि क्या-क्या कोर्स इसमें अवेलेबल होते हैं। BSc biochemistry, BSc biology, BSc physics, BSc chemistry, ये सब ऑनर्स है फ्रेंड्स, आप इसमें पर्टिकुलर कर सकते हो। BSc environmental science, BSc audiology, BSc in geology, geology भी काफ़ी अच्छा है friends. Then BSc physiotherapy, BSc radiology, radiology में फ्रेंड्स मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप देख सकते हो। BSc zoology, BSc anthropology, BSc bioinformatics, bio BSc electronics या फिर स्पोर्ट्स साइंस, जेनेटिक में आप कर सकते हो, speech therapy, fishery science, horticulture, pathology, science, health science and nutrition.
Electronics and communication, BSc botany, BSc IT भी कर सकते हो आप, BSc computer science, mathematics, occupational therapy. BSc occupational therapy पे मैंने रिसेंटली वीडियो बनाया हुआ है, आप देख सकते हो, उसमें भी काफ़ी करियर अच्छा है। इन डिटेल आपको नॉलेज उस वीडियो में मिल जाएगी। Then BSc hotel management या फिर BCA. BCA is a bachelor of computer application. ये एक नॉन साइंस फील्ड से है फ्रेंड्स, लेकिन uh, एक साइंस फील्ड का कैंडिडेट भी उसे कर सकता है। इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप इसका लिंक देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अभी हम बात करेंगे जैसे आपका बीएससी हो जाता है तो आप क्या कर सकते हो, पीजी कोर्स कौन सा कर सकते हो। देखिए जैसे आपका बीएससी हो जाता है तो बहुत सारे टॉपिक्स, बहुत सारे सब्जेक्ट्स और बहुत सारे फील्ड्स आपके पास अवेलेबल होते हैं। आप चूज़ कर सकते हो किसमें आपको पोस्ट ग्रेजुएशन करना है। लाइक like, आप नॉन साइंस फील्ड में भी जा सकते हो मास्टर करने के लिए, जैसे कि एनिमेशन है, मैनेजमेंट है, जर्नलिज्म है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी है, बहुत सारे एरियाज हैं। करियर्स एंड जॉब फ्रेंड, जैसे मैंने आपको इतने सारे सब्जेक्ट्स बताए, जितने सा, इतने सारे कोर्सेज आपको बताया, आपको तो समझ आ ही गया होगा कि कितना ग्रोथ है बीएससी में, कितने सारे अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होते हैं। जैसे आप बीएससी पास आउट कर जाते हो या फिर आप फार्मास्यूटिकल कंपनी में एज ए क्यूसी या फिर क्यूए जॉब कर सकते हो, क्लिनिकल रिसर्च में आप जॉब कर सकते हो। बहुत सारे एरिया अवेलेबल है फ्रेंड्स, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल होती हैं एक बीएससी पास आउट करने के बाद में। सो आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से चूज़ कर सकते हो। आप मार्केट वैल्यू के हिसाब से अपना सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हो और एरिया चूज़ कर सकते हो। देखिए जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आप टीचिंग लाइन चूज़ करते हो, अगर आपको टीचिंग में इंटरेस्ट है तो आप बीएससी करने के बाद में आप बीएड कीजिए और टीचिंग प्रोफेशन में आप जा सकते हो, लेकिन वो आप सिर्फ स्कूल तक ही कर सकते हो, जो टेंथ क्लास होते हैं वहाँ तक ही पढ़ा सकते हो। लेकिन अगर आप, अगर सपोज़ आपको एज अ लेक्चरर या फिर एज अ प्रोफेसर पढ़ाना है, आपको उसमें इंटरेस्ट है, तो एमएससी आपको करना पड़ेगा, मास्टर करना पड़ेगा, उसके बाद में नेट एक एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम, वो क्लियर करना पड़ेगा, उसके बाद आप कर सकते हो एज अ लेक्चरर या फिर प्रोफेसर। उसमें फ्रेंड्स काफ़ी स्कोप अच्छा है, क्योंकि देखिए एजुकेशन एक ऐसा सेक्टर है, एक ऐसा फील्ड है जो कभी कम नहीं होगा, वो बल्कि उसकी जो क्वालिटी है और जो डिमांड है वो आने वाले टाइम में बढ़ती ही जाएगी, उसमें कभी रिसेशन वगैरह नहीं आएगा। तो आप वो भी करियर चूज़ कर सकते हो, आप इस तरह से या फिर अपने इंटरेस्ट के हिसाब से चूज़ कर सकते हो। जॉब प्रोफाइल देखते हैं friends, as a scientist, scientific assistant, research analyst, teachers, technical writer, orals editor, lecturer, chemist, enumerator, researcher, biostatistician या फिर क्लिनिकल रिसर्च मैनेजर और एल्स कंसल्टेंट आप अपना जॉब कर सकते हो after completing your BSc. I think friends इसमें मैंने बहुत सारे एरिया कवर किए हैं, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे वीडियो चाहिए होगा, उसके बारे में डिटेल नॉलेज चाहिए होगी uh, कि उसमें कैसा करियर रहेगा, स्कोप क्या रहेगा, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए, बताइए कि आपको कौन से कोर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैं डेफिनेटली ट्राई करूँगी कि मैं उस पर वीडियो बनाऊँ और आप तक उसे पहुँचाऊँ, ताकि आप उसको देख के आप अपना एक करेक्ट डिसीजन लीजिए और अपना करियर उसमें स्टार्ट कर सकते हो। आई होप मैंने सारे पॉइंट्स कवर किए हैं, लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट या क्वेरी है आपको बीएससी से कोर्स से रिलेटेड तो ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली आंसर करूँगी। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक कीजिए, बिकॉज आप लाइक करोगे तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा और मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए बना के लाऊंगी जो आपको हेल्प करेगा। ओके, इसे ज़रूर शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, उनकी भी हेल्प कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much friends for watching my channel. All the best.